हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गैस में जैसा कि आप लोग को Automobile Engineering के कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में बात करने वाले हैं जो आपके आशा करते हैं कि छः तारीख के एग्ज़ाम यानी कल की डेट के जो एग्ज़ाम है Automobile Engineering में, अगर इन क्वेश्चनों को सही रूप से पढ़कर जाते हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, कहने का मतलब है आप 100% श्योर है कि आपका एग्ज़ाम 100% सही होने वाला है अगर आप इन क्वेश्चनों को सही रूप से पढ़ के जाते हैं। चलिए बात करें, जैसा कि आप लोग को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो क्या है, कितने सारे क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग को 30 प्लस ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे जो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। चलिए बात करें, जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं automobile engineering important question exam 2023 यानी कल की डेट का जो एग्जाम होने वाला है वो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनसे रिलेटेड आप लोग को किस बेस से क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है, किस इसका लेवल रहेगा, किस तरह का सारा क्वेश्चन पूछे जाने वाला है, इस तरह का क्वेश्चन दिखाएंगे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, ऑटोमोबाइल से आप क्या समझते हैं और इनका वर्गीकरण कीजिए और इनके अवयव कौन-कौन से होते हैं। काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इसे 100% श्योर है आना ही आना है इस बेस से सारे क्वेश्चन, इसे जरूर याद कर लेना इस टॉपिक के बारे में। ऑटोमोबाइल के से क्या समझते हैं, इसके तत्व कौन-कौन से हैं, मतलब मेन पार्ट कौन-कौन से होते हैं, ये तो आना ही आना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, ऑटोमोबाइल ड्राइव क्या होता है और ड्राइव कितने प्रकार के होते हैं। ड्राइव तीन, अ, चार प्रकार के बताए गए थे मैंने, तो चारों में से किसी एक के बारे में वर्णन लिख ले के लिया जा सकता है या फिर टिप्पणी के लिए आ गया तो चारों के बारे में आप थोड़ा-थोड़ा डिफिनीशन लिखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, चेचिस का क्या होता है, चेचिस क्या होता है और फिगर सहित आपको वर्णन करना। चेचिस क्या होता है, फिगर सहित जो भी उसमें मेन पार्ट होते हैं इनके भी बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट, कार्बोरेटर क्या होता है और इनके प्रमुख कार कौन-कौन से होते हैं, इनके भी बारे में आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन वहीं पे बात किया जाए, सिंगल ओवरहेड कैम तथा डबल ओवरहेड कैम के बारे में आप क्या समझते हैं और इनके बीच में अंतर क्या होता है। काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हर बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन। अगर आपको सिंगल ओवरहेड कैम या फिर डबल ओवरहेड कैम ना लिख कर दिखाई दे तो एस ओ एच सी और डी ओ एच सी के नाम से भी इन्हें जानते हैं, ठीक है। आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, विभिन्न प्रकार के क्लच क्या होते हैं, ऑटोमोबाइल में इसका यूज कहाँ होता है, ठीक है, इसका प्रोसेस किस प्रकार से किया जाता है, इनके भी बारे में आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, एक प्लेट क्लच तथा मल्टी प्लेट क्लच में क्या अंतर है, मतलब सिंगल प्लेट क्लच और मल्टी प्लेट क्लच में क्या अंतर होता है, और अलग अलग भी क्वेश्चन आ सकता है। सिंगल प्लेट क्या होता है, फिगर सहित वर्णन कीजिए, यानी सचित्र वर्णन की लिखिए। आप दोनों टॉपिक को याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, अर्ध अपकेंद्री क्लच और अपकेंद्री क्लच दोनों के बारे में क्या समझते हैं, इसके बीच में अंतर भी आ सकता है और फिगर सहित आप लोग को आ सकता है, गारंटी के साथ बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, कोन क्लच क्या होता है और इसके लाभ और हानि क्या होती है, काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और फिगर सहित आपको बताना है। ऑटोमोबाइल में जितने भी टॉपिक का आंसर आपको देना है सभी का क्या करेंगे, फिगर जरूर बनाएंगे, फिगर तो बिल्कुल मत छोड़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, वहीं पे गियर बॉक्स कितने प्रकार के होते हैं और किसी एक के बारे में आप लोग को संक्षिप्त वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, ओवर ड्राइव क्या होता है और ओवर ड्राइव कब लगता है, किस जगह पे लगता है, क्या प्रोसेस पर लगता है, इनके बारे में आप फिगर सहित बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, प्रोपेलर शाफ्ट क्या होता है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सभी टॉपिक को याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, टिप्पणी लिखने के लिए भी क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन कौन से आ सकते हैं, तो जैसे कि आप लोग को डिफरेंशियल हो गया, यूनिवर्सल जोड़ हो गया और पिछला धुरा हो गया, इनके बारे में आप लोग को टिप्पणी लिखने के लिए भी छोटी-छोटी डिफिनेशन करने के लिए आ सकता है, तो इन्हें बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, टायर के बारे में आप क्या समझते हैं, इसके लाभ और हानि क्या होते हैं, इनके भी बारे में आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, स्टीयरिंग क्या होता है और इसका ऑटोमोबाइल में इसका यूज़ कहाँ होता है, इसके लाभ और हानि क्या होती हैं, इनके भी बारे में आप लोग को पढ़ लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, शक्ति पावर स्टीयरिंग के बारे में आप क्या समझते हैं, मतलब पावर स्टीयरिंग क्या होती है, इसके लाभ और हानि क्या होते हैं, इनके भी बारे में आप लोग को पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, 18 नंबर का क्वेश्चन आता है, ब्रेकिंग प्रणाली क्या होती है और ये कितने प्रकार के होते हैं, कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप लोग को यहाँ पे क्लच हो गया, ब्रेकिंग हो गया, पारेषण हो गया, ठीक है, इन सभी चीज़ों को तो बिल्कुल मत भूलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, वाई ब्रेक से आप क्या समझते हैं, काफ़ी most important question. Next question की बात किया जाए, चकती ब्रेक और तथा ड्रम ब्रेक के बारे में आप क्या समझते हैं, इसके बीच में अंतर लिखने के लिए भी आ सकता है, ठीक है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और फिगर सहित आप लोग को लिखने के लिए आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, जब क्या होता है ऑटोमोबाइल को चलाते हैं या मतलब किसी वाहन को चलाते हैं तो सड़कों पर क्या होता है, पहिया फिसल जाता है, वो किन कारण से फिसलता है, ठीक है, ठीक है, और किन कारण से फिसलता है, उसकी हानि क्या होती है, इनके भी बारे में आप लोग को याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, हैंड ब्रेक यानी हाथ ब्रेक से आप क्या समझते हैं, सचित्र वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, वहीं पे आलंबन प्रणाली क्या होती है और इसके उद्देश्य क्या होते हैं। काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसे बोलते हैं कमानी, ठीक है, आलंबन सस्पेंशन सिस्टम जिसे बोला जाता है, ठीक है। आप इनके भी बारे में आप लोग को पूरा विधिवत ढंग से पढ़ लेना है। और इसका ऑटोमोबाइल में क्या कार्य है, तो जैसा कि आप लोग को नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, पत्तीदार कमानी क्या होती है और ऑटोमोबाइल में इसका कार्य क्या होता है, इनके भी बारे में आप लोग को पढ़ लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, कुंडली कमानी से आप क्या समझते हैं, कुंडली कमानी क्या होती है और फिगर सहित आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, बैटरी को परिभाषित कीजिए और तथा मुख्य अंग कौन-कौन से होते हैं, इनके बारे में आप क्या समझते हैं, ठीक है, कौन-कौन से पार्ट होते हैं, फिगर सहित आप लोग को बताना है, ठीक है। पूरा बैटरी का पार्ट बना दीजिए और पार्ट कौन-कौन से होते हैं इनके भी बारे में आप सचित्र वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, ऑटोमोबाइल में बैटरी की क्या आवश्यकता होती है और समझाइए, मतलब बैटरी का यूजेस कहाँ होता है ऑटोमोबाइल में, किस लिए यूज किया गया, ठीक है, इनके बारे में आप लोग को संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, बैटरी रेटिंग क्या होती है, बैटरी चार्जिंग क्या होती है, जब बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है तो उन्हें किस प्रकार से चार्ज करते हैं, उसकी सावधानियां कौन-कौन सी होती है, बैटरी के भी बारे में आप पूर्ण रूप से पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, उत्सर्जन नियंत्रण, एग्जॉस्ट कंट्रोल क्या होता है, इनको परिभाषित कीजिए और ये कैसे काम करता है, ये कितने प्रकार के होते हैं, इनके भी बारे में आप समझ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, निकास गैस का विश्लेषण किस प्रकार से होता है, कि इसका फिगर सहित आप पूर्ण रूप से बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, भारत सरकार द्वारा निर्धारित उत्सर्जन उत्सर्जन मानक के बारे में बताइए। क्या होता है कि ऑटोमोबाइल जब धीरे-धीरे चलने लगता है तो उसका जो एग्जॉस्ट प्रोसेस होता है वो ज़्यादा हो जाता है। क्यों ज़्यादा हो जाता है? तो जिसमें मेन पार्ट होते हैं कहीं ढीले हो जाते हैं, कहीं ख़राब हो जाने की वजह से जो एग्जॉस्ट गैसेस होती हैं वो बहुत ज़्यादा निकलने लगती हैं। तो उनको भी रोकने के लिए भारत सरकार एक नियम लागू किया कि अगर आप इनके अंदर तक गाड़ियों के एग्जॉस्ट गैसेस निकलती हैं तो आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, अगर इसके ऊपर जाती है तो आपको किसी न किसी प्रकार की दंडनीय व्यवस्था की सकती है। कौन कर सकता है? तो भारत सरकार कर सकता है। तो इनके बारे में आप क्या समझते हैं, इसका स्टैंडर्ड कौन सा बना, इनके भी बारे में आप लोग को याद कर लेना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए, स्थिर मेश गियर बॉक्स और सरकवा मेश गियर बॉक्स में क्या अंतर होता है और डिफिनीशन सहित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आई होप कि यहाँ पे आप लोग को मैंने एक से लेकर थर्टी टू तक सारे क्वेश्चन एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप गारंटी के साथ कह सकते हैं कि अगर आप लोग को इन सभी टॉपिक को क्वेश्चन में समझ में सही रूप से पढ़ के आप जाते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर है आप Automobile Engineering में कोई फेल नहीं कर सकता है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।